आरेस्ट वारेंट की तामील होने के बाद फिर आदमी कैसे उपलब्द उपसित नहीं होगा साथ समझाईए का पैरा नाइन में आपके एस्पी साथ लिख रहे हैं यह तो हमें समझ में नहीं आया अरेस्ट वारेंट की सर्विस हो गई और वो उपस्तित नहीं है कोट में ऐसा कहां प्राबधान है कैसे सर्विस होती है अरेस्ट वारेंट ही बताएगा ना अरेस्ट वारेंट की सर्विस बता रहे हैं और वो शक्तिशाली है, प्रक्रिया की बात करिए आप, आपके SP साब लिख रहे हैं, इसलिए पूछना पड़ा आप से, ये SP साब का एफटिवेट है, आपके विनायक वर्मा, पर बताईएगा, कि जब आप का मताये है, उचिछाली की लिखाता कि खाता है, येॉदर सीट मानने लिखाता, इस वचे से स्रिमान ने लिएखे, हमें नी मानुम क्या लिखाता, और सीट में क्या लिखा ए गायरा ए 8 जुलाए के सब पेज नमबर 32 चुन्ट शक्याइक है। ठीक है अता साक्षी संसी का रिपोड़े को पुना क्रप्तारी वरंड जारी कर आहूत किया जो अरे आप ज़िए इसको ऐसे चुक होने पुरी स्टेशन लोधी के लागा आप इस पी साथ तो कह रहे हैं आपकी गलती है पूरी की पूरी पूरी तो ऐसा क्यों करते हैं ने दो बार गलती हुई छमा प्राथि उसका भविश्मा याद रपर शमा नहीं है इसके लिए आपने पूरे के पूरे जस्टेस डिविवरी सिस्टम को डीडेल कर दिया तो तरिक तो फनुछ तो बड़ी महरवानी करी आपने पूरी विवस्था के टो आपकी महरवानी है तरिक आपने तामील कर दिया उसके पहले क्यों तामील कर रहे थे तरह वो मुझसे गलती हो गई से अब पार्टिव से बाविश्व में आप आप SP has thereafter mentioned that arrest warrant was executed on 2-9-2023 and the concerned SHO is at fault SHO of police station Lodi Ghera is at fault आपके SP साब तो बज़ गए है भी